हेलो एवरीवन, आज है सिक्सटीन मई और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं IRB Infra के बारे में। देखिए सिक्सटी सिक्स रुपीज़ का ये शेयर है, आज आधे परसेंट की तेज़ी है। आज बाजार ना ही तेज़ी वाला है ना ही मंदी वाला है। आज अगर हम देखें तो जनरली गिरावट बहुत सारे सेक्टर्स में देखने को मिली ज़रूर है, लेकिन संभाला हुआ अगर कहीं पर है किसी ने तो वो IT ने आज संभाला हुआ है। लेकिन वीडियो में हम बात करें IRB Infra के बारे में, सिक्सटी सिक्स रुपीज़ का शेयर है। एक महीने का ग्राफ देखो तो जहां था वहीं पर आ चुका है। नतीजे से पहले अच्छी तेज़ी आई थी, फिर गिरावट भी आई। इवन रिजल्ट्स इसके सात मई को आए थे, उसके अगले दिन इसने बेहतरीन तेज़ी दिखाई थी, ठीक है, बेहतरीन तेज़ी दिखाई थी। लेकिन उसके बाद क्या हुआ, लगातार भाई साहब दो दिन गिरा, वापस से अभी अटेम्प्ट कर रहा है तेज़ी दिखाने का। बात करेंगे वीडियो में कि भाई साहब कंपनी पे भरोसा कर सकते हैं कि नहीं और क्या आउटलुक इसका बनता नजर आ रहा है, सपोर्ट कहां पर है और रेजिस्टेंस कहां पर है। देखिए वीडियो को शुरू करूँ उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो ऑलमोस्ट sixty five sixty six rupees का शेयर है, एक महीने में जहां था वहां पर आ चुका है। एक साल का ग्राफ देखो तो खूब पैसा बना कर दिया, एक सौ सत्ताईस परसेंट का ग्रोथ है। लेकिन अगर लोअर लेवल पच्चीस रुपये से कंपेयर करोगे और सत्ताईस सॉरी और सत्तर रुपये का देखोगे तो भाई साहब खूब पैसा बना है। लेकिन सत्तर रुपये का एक रेजिस्टेंस है यहाँ पर। मैंने पहले भी कहा था कि सत्तर रुपये का लेवल जब तक ये डिसाइसिवली नहीं तोड़ पाता है तब तक भरोसा नहीं करना है यहाँ पर, ठीक है। नतीजे जो इसके आए थे वो एवरेज नंबर थे, ठीक है। और एक दिन की तेज़ी के बाद गिरावट देखने को मिली। बाजार पिछले दो दिनों में वाकई में अच्छी तेज़ी दिखा रहा है, तो ये भी भागना शुरू कर गया यहाँ पर। उससे पहले बाजार मंदी वाला था तो भयंकर गिरावट भी दिखाई थी इसने। हालांकि मुझे लगता है कि लॉन्ग टर्म के लिहाज से ये खराब नहीं है, क्योंकि देखो लॉन्ग टर्म में ना गवर्नमेंट जो है वो बहुत ही ज़्यादा पैसा स्पेंड करने वाली है इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर, बहुत ज़्यादा पैसा स्पेंड करने वाली है। हालांकि अभी अगर आप देखोगे तो इलेक्शंस के चलते बहुत सारे प्रोजेक्ट अनाउंस नहीं हो रहे हैं। इलेक्शन के बाद क्या कमेंट्री आएगी उसके ऊपर देखना रहेगा। और दूसरी बात ये भी है कि कौन सी सरकार बनेगी वो भी देखना ज़रूरी है। अगर एग्जिस्टिंग सरकार नहीं रही तो फिर बाज़ार में एक बड़ा फॉल एक्सपेक्टेड रहेगा और ये भी टूट के बिखरेगा ज़रूर कुछ टाइम के लिए। लेकिन लॉन्ग टर्म का आउटलुक मुझे लगता है कि पॉजिटिव रहना चाहिए इसका, क्योंकि एंड ऑफ the day मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर गवर्नमेंट पैसा स्पेंड तो करेगी। अभी ही अगर आप देखो तो बहुत सारा पैसा स्पेंड हो रहा है हाईवेज़ वगैरह बनाने के लिए और आगे और होता रहेगा। इस कंपनी को लेकर अगर बात करी जाए तो इसका जो आज वॉल्यूम है वो अट्ठाईस लाख के आसपास का देखने को मिल रहा है। कंपनी ने ऑल टाइम हाई 73 रुपीज़ का बनाया था, ये इंट्राडे का हाई है, ठीक है, और तकरीबन साढ़े चार रुपये का लो है। लेकिन अगेन मैं कह दूँ साढ़े चार रुपये ये कभी नहीं गया है, ये बस एडजस्ट हुआ है जो इन्होंने बोनस वगैरह दिए हैं, ठीक है, जो स्प्लिट वगैरह हुआ है उसके चलते एक्चुअली में ये स्प्लिट हुआ था और यहाँ पर एक शेयर के दस शेयर बन गए थे।
मतलब कि जिसके पास एक शेयर होगा उसके शेयर ऑटोमेटिकली दस बन जाएंगे और शेयर प्राइस अगर सौ है तो वो दस हो जाएगा। तो वो हुआ है यहाँ पर, और उसके चलते आपको ये इस लेवल पे एडजस्टेड प्राइस देखने को मिल रहा है, वरना चार रुपये कभी नहीं गया है, साढ़े चार रुपये कभी नहीं गया है ये। इसका जो मार्केट कैप है वो तकरीबन चालीस हज़ार करोड़ के आसपास का है। और आपको मैं बता दूं कि ये वो कंपनी है जिसका ऑर्डर बुक भी तकरीबन इतने के आसपास का ही है। जनरली हम देखते हैं कि बहुत सारी जो इंफ्रा कंपनियां होती हैं उनका मार्केट कैप से ज़्यादा इनकी ऑर्डर बुक होती है, लेकिन यहाँ पर वो सीन नहीं है। और देखा जाए तो आने वाले टाइम में जो चीज़ें इनके फेवर में काम कर रही है वो यही है कि जो एजम्पशन है कि गवर्नमेंट भैया इंफ्रा के ऊपर बहुत सारा पैसा ऑलरेडी पिछले पाँच सालों में स्पेंड कर चुकी है और आगे भी बहुत सारा पैसा इंफ्रा के ऊपर स्पेसिफिकली स्पेंड करा जाएगा। और जहाँ तक बात करी जाए इस कंपनी में तो भाई साहब मोतीलाल ओसवाल की न्यूट्रल रेटिंग है और अभी पिछले हफ्ते की ही है, सिक्सटी वन रुपीज़ का टारगेट है यहाँ पर, सिक्सटी वन रुपीज़ का रीसेंट है यहाँ पर। और देखो जो बीच में तेज़ी आई थी ना उसकी वजह यहाँ पर भाई साहब ये वेंचुरा सिक्योरिटीज़ था, इन्होंने एक सौ चौंतीस का टारगेट दिया था। उससे पहले नाइन्टी फोर रुपीज़ का टारगेट फरवरी में दिया था, अप्रैल में उसको बढ़ा एक सौ चौंतीस का इन्होंने टारगेट करा था। जबकि इसी बीच में मार्च में मोतीलाल ओसवाल का साठ रुपये का टारगेट था, न्यूट्रल की रेटिंग थी। तो यहाँ पर इतना बड़ा मतलब प्राइस डिफरेंस एक्चुअली में नहीं होना चाहिए। और जहाँ तक मुझे लगता है एक सौ चौंतीस रुपये का जो टारगेट है वो काफ़ी बड़ा टारगेट है, ये नहीं होने वाला अचीव, एक साल में नहीं होने वाला है ये अचीव, ठीक है। और जनरली जो ब्रोकरेज हाउसेस होते हैं वो इतने बड़े टारगेट्स नहीं देते हैं, बीस परसेंट का हाइस देखते हैं, तीस परसेंट, चालीस परसेंट, इवन पचास परसेंट का हाई देख मतलब हाइस देखते हैं, लेकिन हंड्रेड एंड हंड्रेड एंड टेन percent का हाइस कोई नहीं देखता। इन्होंने वो दिया था, ठीक है, जो कि काफ़ी सरप्राइजिंग था, काफ़ी सरप्राइजिंग था, लेकिन दिया ज़रूर था इन्होंने। और जहाँ तक बात करी जाए इस कंपनी को लेकर तो रिजल्ट्स भी आए और डिविडेंड भी इन्होंने पे करा है दस पैसा पर शेयर, दस पैसा, दस पैसे का ये डिविडेंड है और छोटा सा डिविडेंड है, कोई इतना बड़ा डिविडेंड नहीं है ये। और जैसे कि मैंने कहा कि ये प्राइस एक्चुअली में स्प्लिट की वजह से है, दो हज़ार तेईस में ये स्प्लिट हुआ है, एक शेयर का दस शेयर बना है, ठीक है। अगर स्प्लिट ना हुआ होता तो आज भी इसका जो प्राइस है वो साढ़े छः सौ रुपये के आसपास होता, या अगर स्प्लिट ना हुआ छः सौ साठ के आसपास होता इसका प्राइस, तो एक्चुअली में तब लोगों को महंगा लगता, डेफिनेटली तब लोगों को ये महंगा लगता। लेकिन अब पैंसठ रुपये देखने में सस्ता लग रहा है। लेकिन अगर आप वैल्यूएशन देखोगे तब पता चला कि ये तो महंगा तो है, पैंसठ का पी रेशियो है इसका, सेक्टर पी फिफ्टी थ्री का है। तो पहली चीज़ तो ये कि देखने में सिक्सटी सिक्स, सिक्सटी फाइव रुपीज़ सस्ता नहीं है, महंगा है ये, क्योंकि स्प्लिट हुआ है इसीलिए आपको प्राइस वाइज नहीं लग रहा है, लेकिन वैल्यूएशन के हिसाब से डेफिनेटली ये महंगा है। सिक्सटी सेवन परसेंट एनालिस्ट कहते हैं खरीदारी करो। फिनेंशियल्स अगर आप देखोगे इस कंपनी के तो डेफिनेटली लास्ट क्वार्टर में बेहतरीन परफॉर्मेंस था, लेकिन रेवेन्यू वाइज, प्रॉफिट वाइज अगर आप देखो तो उतना बड़ा ग्रोथ नहीं। अगर, अगर आप दिसंबर क्वार्टर देखो तो जहां दो हज़ार सतहत्तर करोड़ का रेवेन्यू था और प्रॉफिट था एक सौ अट्ठासी करोड़ के आसपास का।
मार्च में भाई साहब वो बढ़ के 2500 करोड़ चला गया, ऑलमोस्ट 20-22% का ग्रोथ आया है प्रॉफिट में, सॉरी इनके रेवेन्यू में। लेकिन प्रॉफिट में अगर आप देखोगे तो 1% का भी ग्रोथ नहीं आया है। तो ये यहाँ पर नेगेटिव चीज़ है कि भाई साहब अगर रेवेन्यू में 20-22% का ग्रोथ आ सकता है तो प्रॉफिट में भी वो दिखना चाहिए, लेकिन वो नहीं देखने को मिला है। और यहाँ पर आने वाले क्वार्टर और ज़्यादा इंपॉर्टेंट होंगे कि कैसे नंबर्स रिपोर्ट होते हैं। और यहाँ पर जो कंसिस्टेंसी होनी चाहिए वो एक्चुअली कभी नहीं होती है। जैसे कि एक क्वार्टर में 300 करोड़ का प्रॉफिट हो गया, अगले क्वार्टर में 85 करोड़ हो गया, फिर 140 करोड़ हो गया, अगले क्वार्टर में 130 करोड़ हो गया, फिर 133 करोड़ हो गया, फिर 95 करोड़। तो जो कंसिस्टेंसी ग्रोथ दिखना चाहिए वो यहाँ पर नहीं। और जनरली ऐसा होता है क्योंकि जाहिर सी बात है कंपनी हाईवे प्रोजेक्ट्स वगैरह लेती है तो किसी एक क्वार्टर में अच्छा खासा पैसा आ जाता है, किसी एक क्वार्टर में पैसा अटका रह जाता है, तो वो चीज़ें होती है यहाँ पर। और जहाँ तक शेयर होल्डिंग के बारे में अगर हम देखें तो जो प्रमोटर है उनके पास 34.39% का स्टेक है और प्रमोटर की आधी होल्डिंग गिरवी भी है, ये नेगेटिव पॉइंट है यहाँ पर। जहाँ तक म्यूचुअल फंड देखें तो 3.72% है, 4.07% डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन के पास है। और भाई साहब प्रमोटर से ज़्यादा एफ आईज लेकर बैठे हैं, 47.22% एफ आईज के पास है। और जनरली होता यह है कि कई बार म्यूचुअल फंड्स और डोमेस्टिक और एफ आईज की होल्डिंग, एफ आईज की होल्डिंग चलो मान सकते हैं कि डबल हो म्यूचुअल फंड से, लेकिन पंद्रह एक्स फिफ्टीन एक्स की तो भाई साहब नहीं होनी चाहिए इतनी ज़्यादा। तो कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा डिपेंडेंसी यहाँ पर एफ आईज के ऊपर है कि अगर एफ आईज बेचने पर आ गए तो दिक्कत आएगी, लेकिन मुझे लगता है कि ऐसा नहीं होना चाहिए यहाँ पर। जहाँ तक रिटेल और अदर की बात करें तो 10.60% का स्टेक है दोनों का मिलाकर, उनमें से रिटेल इन्वेस्टर 7.53% पर है और अदर पार्टीज 3.06% का स्टेक यहाँ पर लेकर बैठे हुए हैं। ओवरऑल अगर बात करूँ मैं IRB Infra को लेकर तो कंपनी मेरे हिसाब से अच्छी है, मैं मानता हूँ बहुत अच्छी कंपनी है ये, लेकिन वैल्यूएशन के हिसाब से थोड़ा सा मुझे ये महंगा लग रहा है। मुझे लगता है कि यहाँ पर मौके तब बनेंगे जब ये आपको गिरावट दिखाता नजर आए। पचास रुपये का एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, बेहतरीन सपोर्ट है, और वहाँ पर वैल्यूएशन सस्ते भी है, लेकिन उतना ही नीचे नहीं जाने वाला। मुझे लगता है कि यहाँ पर अगर ये 55 से 60 रुपये के करीब जाता है तब वहाँ से बाय ऑन डिप्स की शुरुआत हो सकती है। अगेन मैं यहाँ पर वर्ड इस्तेमाल कर रहा हूँ बाय ऑन डिप्स, मतलब कि धीरे धीरे ऐड करने के हर 10-15% पर, ना कि आप वहीं पर बहुत सारी क्वांटिटी खरीद के बैठ जाओ फिर बोलो कि अब गिर गया मैं क्या करूँ। ठीक है, लॉन्ग टर्म का आउटलुक यहाँ पर होना चाहिए, शॉर्ट टर्म का नहीं। और अभी भी, भी मुझे लगता है कि कुछ टाइम यहाँ पर गिरावट आनी चाहिए। रीज़न ये है कि कोई बहुत बड़ी अनाउंसमेंट यहाँ पर आपको देखने को मिलने वाली है नहीं पिछले कुछ टाइम में, क्योंकि इलेक्शन तक तो नहीं आएगी। इलेक्शन के बाद डेफिनेटली हो सकता है कि जो भी सरकार बनाएगा, किसकी बनती है सरकार पहले तो वो देखना इंटरेस्टिंग होगा, बाद में यहाँ पर कुछ कहा जा सकता है। तो अभी सिंपल सी बात है, वेट एंड वॉच। अगर आपके पास है भी तो होल्ड करो, लेकिन जहाँ तक बात है फ्रेश बाइंग को लेकर मैं अवॉइड करने की ही बात करूँगा, मैं एंट्री की बात अभी इस लेवल पर नहीं करूँगा। मुझे लगता है कि थोड़ा सा वेट करना ज़्यादा सही रहेगा।
क्योंकि कुछ टाइमों तक थोड़ा बहुत करेक्शन आना चाहिए और ऑलरेडी थोड़े से हाई वैल्यूएशन के ऊपर भी भी ये ट्रेड कर रहा है। अगर यहाँ से एग्जिस्टिंग प्राइस से अगर ये आपको कम से कम बारह परसेंट के आसपास का गिरावट दिखाता है तब जाकर यहाँ पर मौके बन सकते हैं। अगेन ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है, कोई भी इन्वेस्टमेंट एडवाइस नहीं। वीडियो को यहीं पे एंड करता हूँ। पसंद आया हो तो लाइक करो, शेयर करो, चैनल अगर पहली बार है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और IRB Infra के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिख के बता सकते हैं। Thank you.